Welcome to my YouTube channel Lipsa knitting corner. आज मैं आपके साथ स्वेटर का एक बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। पार्ट वन में मैंने बताया था कि किस तरह से हम इस बॉर्डर को बना सकते हैं और साथ ही पार्ट टू में बताया था कि किस तरह से हमने इस टॉप का मेज़रमेंट लिया है। ये शॉर्ट टॉप है। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हमने इस डिज़ाइन को डालना है। तो इसको मैंने मशीन के साथ बनाया है। तो आइए शुरू करते हैं। जहाँ भी हमने इस डिज़ाइन को डालना है वहाँ से हमने इसको स्टार्ट करना है। तो मैं यहाँ ज़ीरो से इसको स्टार्ट कर रही हूँ। ज़ीरो वाले नीडल को छोड़ के दोनों ही साइड की नीडल्स को उठा करके हमने आगे डाल देना है, मतलब खाली कर देना है। जो खाली हुई नीडल्स हैं उनको आगे करके हमने यहाँ दो बार मशीन को चला लेना है। और इसके बाद हमने जो ये हमें जाली जैसी दिख रही है उससे अगले वाले नीडल के फंदे को उठा करके आगे डाल देना है। इसके बाद बीच में तीन नीडल्स हमारी बच जाएंगी, उससे अगले वाले नीडल के फंदे को उठा करके आगे डाल देना है। खाली नीडल्स को हमने आगे कर लेना है और फिर से हमने यहाँ मशीन को दो बार चला लेना है। अब फिर से हमने ये जो जाली दिख रही है उससे अगले वाली नीडल को खाली करके आगे डाल देना है। इसके बाद हमारे पास यहाँ सेंटर में पांच नीडल्स बचेंगी, उससे अगले वाली नीडल को हमने खाली कर देना है, खाली वाली नीडल को आगे कर देना है और फिर से मशीन को यहाँ हमने दो बार चला लेना है। फिर से हमने ऐसे ही डिज़ाइन को डालना है। हमने जाली से अगले वाली नीडल को खाली करना है और बीच में हमारे यहाँ सात नीडल्स बच जाएंगी। अगले वाली को हमने इस तरह से खाली करना है, नीडल्स को आगे करना है और मशीन को दो बार चला लेना है। फिर से हमने यहाँ ऐसे ही करना है, जो हमारी जाली है उससे अगले वाले नीडल को खाली करना है। बीच में हमारे यहाँ नाइन नीडल्स बचेंगी और नेक्स्ट वाली नीडल का फंदा उठा करके हमने आगे डाल देना है। खाली नीडल्स को आगे करना है और मशीन को दो बार चला देना है। तो इस तरह से हमारा ये वी बनकर तैयार हो गया है। अब हमने इसको बंद करना है। हमारी यहाँ पांच जालियाँ बनी हैं, तो जो जाली के ऊपर वाला फंदा है उसको हमने अंदर की तरफ डाल देना है, अंदर वाली नीडल में डालना है। इसी तरह से इस साइड से भी हमने इसको उठा करके अंदर वाली नीडल में डाल देना है। खाली नीडल्स को आगे करना है और मशीन को दो बार चला लेना है। फिर से ऐसे ही करना है, जो हमारी जाली है उससे अगले वाले नीडल को हमने खाली करना है और फिर से यहाँ जो जाली है उससे अगले वाली नीडल को हमने इस तरह से खाली करना है। जो खाली नीडल्स हैं उनको हमने आगे करना है और आगे करके हमने मशीन को दो बार चला लेना है।
इसके बाद फिर से हमने ऐसे ही करना है, जो जाली है उससे अगले वाले नीडल को हमने खाली करना है और इसी तरह से हमने दूसरे साइड से भी अगले वाली नीडल को खाली करना है। बीच में हमारे पास तीन फंदे बच जाएंगे और हमने यहाँ नीडल्स को आगे करके मशीन को दो बार चला लेना है। इसके बाद फिर से हम ऐसा ही करेंगे, जो हमारी जाली है उससे अगले वाली नीडल को हम खाली करेंगे और यहाँ से भी हम ऐसे ही करेंगे, बीच में हमारी एक नीडल बच जाएगी और नीडल्स को आगे करके हमने मशीन को दो बार चला लेना है। अब हमारे यहाँ तीन नीडल्स बची हैं तो इन तीनों को इस तरह से जैसे हमने स्टार्ट किया था वैसे ही कर देना है और नीडल्स को आगे करके मशीन को दो बार चला देना है। तो इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसको किसी भी तरह से डाल सकते हैं, गैप डाल के डाल सकते हैं या फिर जैसे मैंने डाला है वैसे आप इसको डाल सकते हैं। और अगर आप इसके बीच में कोई भी डिज़ाइनिंग करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं या मोती लगाना चाहें तो मोती भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने अपनी स्वेटर में लगाया हुआ है। मशीन से बनने वाला ये डिज़ाइन सबसे आसान है और जो बिगनर्स हैं वो भी इसको आसानी से डाल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से हमने इस डिज़ाइन को डालना है। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या insta पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मेरी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर दीजिए। Thank you.